Hello and welcome to India News Sports और मैं हूं आपके साथ अरुण कुमार। AFC Asian cup में आज भारत और UAE के बीच मुकाबला खेला जाना है। दोनों टीमों के बीच होने वाले इस मुकाबले को लेकर हम आपसे बातचीत करेंगे और हम आपको बताएंगे कि भारत UAE के खिलाफ होने वाली इस मुकाबले को लेकर किस तरह से तैयार हो, क्या रणनीति होगी। तो हमारे साथ इस वक्त हमारे मौजूद है हमारे स्पोर्ट्स एक्सपर्ट हमीर सिंह।
हाँ, thank you so much.
हमीर सिंह जी, स्वागत है आपका। जो आज दोनों टीमों के बीच मुकाबला हो रहा है भारत और UAE के बीच, तो आप क्या देख रहे हैं कि कौन सी टीम किस पर ज़्यादा भारी होने वाली है?
हाँ हाँ, बिल्कुल, बहुत मुश्किल है ये कहना क्योंकि UAE होम पे है और अच्छी टीम है। पिछला मैच फॉर्म उनका इतना अच्छा नहीं चल रहा, लेकिन इंडिया इंडिया टीम है जो इतनी स्ट्रॉन्ग नहीं है UAE जितनी, बट उनका फॉर्म काफ़ी अच्छा चल रहा है। अब आप देख रहे हैं नए कोच ने पूरा टेक्निक चेंज कर दिया। थाईलैंड के अगेंस्ट 4-1 जो जीते थे, बिल्कुल एकदम थाईलैंड को मतलब आइडिया भी नहीं था कहाँ से अटैक्स आ रहे थे और काफ़ी अच्छा खेल रही है, फॉर्म अच्छा है। UAE का फॉर्म इतना अच्छा नहीं है लेकिन उनकी रैंकिंग अच्छी है, टीम अच्छी है। अहमद है उनमें, अली है, इस्माइल है। अहमद तो आप जानते हैं 2015 में प्लेयर ऑफ the year थे।
या
काफ़ी यूरोपियन क्लब्स भी उनके पीछे थे। तो टीम तो बहुत अच्छी है और एक्सपीरियंस बहुत है। 35 ईयर्स ओल्ड के वो इस्माइल भी है। तो एक्सपीरियंस टीम है, अच्छी टीम है और फॉर्म इतना अच्छा नहीं है। इंडिया का फॉर्म अच्छा है लेकिन रैंकिंग इतनी अच्छी नहीं है। तो काफ़ी रोमांचक मुकाबला होगा। UAE होम सपोर्ट भी मिलेगा उनको। तो मेरे हिसाब से अभी इंडिया का जो फॉर्म चल रहा है तो काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा मैच देखना और हो सकता है इंडिया जीत सकती है इस मैच को।
जैसे ही देखा गया कि अभी इंडिया की तरफ से हमारे जो यंग प्लेयर हैं, मतलब पहले जो देखा जाता था कि इंडिया जो मैच खेल रही होती थी, ग्राउंड पे उतरती थी, अगर इंडिया ने 2 गोल कर दिया तो फिर वो डिफेंसिंग गेम खेलने लगती थी कहीं ना कहीं।
बिल्कुल बिल्कुल
लेकिन थाईलैंड के खिलाफ जो अभी लास्ट मुकाबला खेला गया है, एक गोल करा इंडिया ने, 2 गोल करे, उसके बाद तीसरा भी गोल करा, अटैकिंग मोड पे आ गई है इंडियन टीम। तो उस गेम को लेकर के आप कैसे क्या कहना?
बिल्कुल बिल्कुल। तो बिल्कुल, अगर आप देखिए इंडिया का गेम एक साल या 2 साल पहले एक गोल करती थी, दो गोल करती थी, फिर बैठ जाती थी पीछे, और 1-0 से जीती थी या 2-0 से जीती थी। पर अब गेम बिल्कुल चेंज हो गया है। अब बिल्कुल एक इंग्लिश प्रीमियर लीग की अटैकिंग टीम की तरह खेल रहे हैं, जहाँ वो एक गोल करते हैं और फिर अटैक करते रहते हैं, अपना स्टाइल चेंज नहीं करते।
जी
भले वो एक गोल डाउन हो या दो गोल अप हो, वही अटैक करते रहते हैं। फ्लैंक से, विंग से, आप देख रहे हो जो नए खिलाड़ी हैं इंडिया के, उदांता, वो विंग से अटैक करते रहते हैं। छेत्री हमेशा on top of the D रहते हैं, तो पीछे नहीं आते, अटैक पे रहते हैं, काउंटर अटैक खेल रहे हैं। तो कोच ने पूरा टेक्निक चेंज कर दिया है। तो इंटरेस्टिंग हो गया गेम देखना क्योंकि काफ़ी अटैकिंग गेम होगा इंडिया के हिसाब से। तो इंडिया अपना स्टाइल चेंज नहीं करेगी क्योंकि फॉर्म अच्छा चल रहा है और इंडिया का स्टाइल अब उनको सूट कर रहा है फाइनली, तो अच्छा होगा देखने में, मज़ा आएगा मैच।
जी। अमीर जी, जैसे दोनों टीमों के स्टैट्स की बात की जाए तो इंडिया और UAE हेड टू हेड दोनों एक दूसरे के खिलाफ 13 मुकाबले खेल चुके हैं, जिसमें से UAE 8 बारी मैच जीत चुका है और इंडिया 2 बारी ही जीता है और 3 मैच ड्रॉ हुए हैं। तो ऐसे में इंडिया का थोड़ा वीकनेस दिखाई दे रहा है UAE के खिलाफ। और दूसरी बात, खुद UAE के ग्राउंड में ही मैच होना है जहाँ पे वो मेज़बानी कर रहा है, फैंस तो पूरी उनका सपोर्ट कर रही होगी, तो ऐसे में इंडिया को काफ़ी प्रेशर होगा इस गेम में।
बिल्कुल, प्रेशर UAE पे भी होगा, इंडिया पे भी होगा, बट आप देखिए UAE जब ये जो रिकॉर्ड है 8-2 का, ये उस टाइम पे था जब इंडिया की टीम इतनी अच्छी भी नहीं थी।
अब इंडिया की टीम काफ़ी चेंज हो चुकी है, काफ़ी यंगस्टर्स आ रखे हैं, नए कोच है, नया टेक्निक है, काफ़ी इन्वेस्ट कर रखा है इंडिया ने और स्टाइल पूरा चेंज हो गया है। तो अगर आप फुटबॉलिंग तरीके से देखें तो ये स्टैट्स अब इतना मैटर नहीं करना चाहिए शायद, क्योंकि अब इंडिया की टीम इतनी UAE जितनी स्ट्रांग हो चुकी है और मेरे हिसाब से तो UAE से भी स्ट्रांग हो चुकी है, क्योंकि UAE की काफ़ी एजिंग टीम है। अगर आप UAE का एज देखो तो उनका एवरेज एज कम से कम 30 के आस पास होगा और इंडिया की टीम कम से कम 22-23 की है एवरेज एज। तो अब स्टैट्स इतना मैटर नहीं करेगा, लेकिन जो फुटबॉल होगा काफ़ी अच्छा होगा, क्योंकि इंडिया का फॉर्म काफ़ी अच्छा चल रहा है।
जी जी, जैसे अभी देखा गया कि ISL league अभी ख़त्म हुई थी, तो प्लेयर्स को हमारे जो यंग्स प्लेयर्स निकल रहे हैं लीग से कहीं ना कहीं काफ़ी फ़ायदा हो रहा होगा इन प्लेयर्स को।
तो हाँ, बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा, बिल्कुल।
और फुटबॉल हो, क्रिकेट हो या फिर अदर जो लीग है, अभी हमारे PWL भी स्टार्ट होने वाला है, तो देखा गया कि यंग्स प्लेयर को काफ़ी प्रमोट किया जा रहा है, तो इस पर आप क्या कहना चाहेंगे?
हाँ बिल्कुल, ये लीग्स ने बहुत हेल्प किया। आप देख लिया था IPL में क्या हुआ था, IPL शुरू हो गया, फिर अब इंडियन क्रिकेट टीम क्या कर रही है ये तो पूरी दुनिया जानती है।
जी।
और आप देख लो अब ये इसमें भी हो रहा है, जब ये ISL शुरू हो गया, इंडिया की रैंकिंग थी कम से कम 145 थी, अब 97 हो गई है और अगर ये मैच जीते हैं तो इंडिया की रैंकिंग काफ़ी ऊपर बढ़ जाएगी।
या जी जी
तो आप देख रहे हो ISL का फ़ायदा ऑलरेडी हो ही रहा है, काफ़ी यंग प्लेयर्स भी आ गए, कोच ने काफ़ी काफ़ी यंग प्लेयर्स ढूंढ रखे हैं छोटे छोटे क्लब से, क्योंकि ISL ने एक प्लेटफॉर्म दे दिया था इंटरनेशनल प्लेयर्स के साथ खेलने का, इंटरनेशनल कोचेस के साथ काम करने का। तो अब काफ़ी फ़ायदा तो हुआ है डेफिनेटली। अब UAE के गेम के बाद पता चलेगा कितना फ़ायदा हुआ है।
जी, तो आज जो होने वाला है ये मुकाबला है, इसको लेकर के आप क्या क्या स्कोर होगा, आप बता सकते हैं कुछ?
मेरे हिसाब से तो 2-1 इंडिया जीतेगी।
अच्छा, तो ये थे हमारे स्पोर्ट्स एक्सपर्ट जिन्होंने बताया कि 2-1 से इंडिया जीतेगी। हम भी चाहेंगे कि इंडिया आज के मुकाबले में जीत हासिल करे और आगे के क्वार्टर फाइनल राउंड में, प्री क्वार्टर फाइनल राउंड में प्रवेश करे। तो इसी के साथ अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आए तो आप हमारे वीडियो को लाइक करें और हमारे India News Sports के चैनल को सब्सक्राइब करें।